ठीक है? ओटो सेक्टर को पकड़ते हैं चलो. ओटो सेक्टर बहुत अच्छा सेक्टर है. आने वाले समय में आपको वाक्य में अगर कहीं से पैसा कमाना है तो ओटो सेक्टर में आप लगा सकते हो. ओटो मोबेल सेक्टर में. और इसमें भी जो e-vehicle बनाता है e-vehicle के topmost कंपणियों में किनका नाम जुमार होने वाला है महिंद्रा का नाम, महिंद्रा ओलेडी e-vehicle बना रहा है आने वाले समय में पेट्रोल आपको भी पता है कि पेट्रोल महिंगा होते जा रहा है है इनी अविलेबल भी नहीं एक दिन खतम हो जाएगा और प्रॉब्लम यह है कि चलो महिंगा हो, सस्ता हो, environment को खराब कर रहा है in that case महिंद्रा कंपणी, टाटा कंपणी, यह जितने भी कंपणी आपको दिखाई दे रहे है इनमें से बहुत सारी companies e-vehicle बना रही है आने वाले समय में आप charging वाले vehicle चलाओगे आज भी चला रहे हो, बड़ी बात नहीं है आज महिंद्रा के, महिंद्रा के तो कबसे ही e-vehicle दोड़ रहे है तो कारे भी दोड़ रही है, ठीक है तो यह hero हो गया, मेरे favorite कौन से है, इनमें से मेरे personal favorite है hero, यह बहुत evergreen company है आप चाहो, जब चाहो तब लगा सकते हो अशोक लेलें, यह मेरी favorite company है ठीक है, इसके shares तो काफी सस्ता है इसका एक share 121 रुपेगा 121 रुपेगा एक share, मैंने खरीदा था 60 रुपेगा share था, 60 रुपेगा अभी double हो चुका है, अब जरा सोचो मेरे पास Mahindra के भी share है, यह मेरी favorite company है अपनी Indian company है, मतलब सारी वैसे Indian है, मतलब काफी अची company है और Tata, Tata तो evergreen है आप किसी भी sector में Tata के share खरीदो, आपको फायदा ही होगा तो यह सारी auto sector है और इसमें से भी वो मारूती सुजुकी तो आपको पता ही है शेर बहुत महेंगा है, इसलिए मैंने नहीं खरीदा मारूती सुजुकी का share बहुत महेंगा है क्योंकि वो demand में बहुत है सबसे बड़ा जो percentage है वो इसी company में ले रखा है, auto sector के अंदर तो इसलिए बहुत महेंगा है पर leader यही है, इसका share बहुत महेंगा है इतने पैसे हो तो लगा देना, मेरे पास थे नहीं मैंने कभी खरीदे नहीं मेरा favorite आपको बता दिया है, मैंने किसमें लगा रखा महिंद्रा में, Tata में इसके अलावा मैंने लगा रखा hero में और यह share महेंगा है, तो मैंने तीन में लगा रखा बाकी company सारी अच्छी है और यह sector, यह high risk वाला sector नहीं बहुत अच्छा है in fact अगर इसमें, अगर आप in future देखोगे तो जो e vehicle आने वाले हैं तो जो e vehicle बनाता है, जाके उसमें invest कर देना